नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों, यह वीडियो है जेरेनियम प्लांट का बीज लगाने से लेकर फूल खिलने तक का। जेरेनियम का बीज आप अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर महीने में कभी भी लगा सकते हैं। जेरेनियम का बीज लगाने के लिए आप मीडियम साइज़ का पोट लें एक अच्छे ड्रेनेज होल के साथ, और जो मिट्टी मैंने ली है बीज लगाने के लिए, इसमें सैंड, गार्डन सॉइल, कंपोस्ट तीनों को बराबर मात्रा में मैंने मिक्स किया है। आप चाहो तो सिर्फ नॉर्मल गार्डन सॉइल में भी लगा सकते हैं या फिर सैंड में भी लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप सीडलिंग ट्रे में लगाते हैं तो आप कोकोपीट का यूज करें सीडलिंग ट्रे में बीज लगाने के लिए। बीज आप अगस्त से लेकर के नवंबर मंथ तक कभी भी लगा सकते हैं, लेकिन टेम्परेचर जो है वह 10 से 25 डिग्री सेल्सियस के बीच का होना चाहिए, फिर 15 से ऊपर का होना चाहिए। बीज आप जो हैं यदि 20 डिग्री सेल्सियस से नीचे के तापमान में लगाते हैं तो बीज देरी से जर्मिनेट होगा, लेकिन 20 से ऊपर के तापमान में लगाते हैं, 25 के आसपास है, तो बीज जल्दी जर्मिनेट होगा। इसके अलावा यदि 20 से नीचे का तापमान है आपके यहाँ पर अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर महीने में कभी भी, तो आपको फुल डे की सनलाइट वाले स्थान पर ही जो है बीज को लगाना है, जहाँ पर दिन भर धूप आती हो 20 से नीचे के तापमान में। और यदि 25 के आसपास या फिर 30 तक जाता है तापमान दिन के समय में, तो आपने जो है ग्रीन नेट के नीचे सीडलिंग करनी है। इसके बाद आपने भरपूर मात्रा में पानी देना और मिट्टी में हल्का मॉइस्चर हमेशा बना कर रखना है।
तो आठ दिन का यह फर्स्ट अपडेट है जो कि आप देख सकते हैं। काफ़ी सारे सीड जर्मिनेट होकर बाहर निकल चुके हैं और काफ़ी सारे सीड अभी जर्मिनेट हो रहे हैं। तो दोस्तों, यदि आप जो है कम टेम्परेचर में उगाते हैं बीज, 10 से 15 का है मान लीजिए, तो आप पॉलीथीन से कवर करिए सीडलिंग ट्रे को, जिससे कि सीड जो है जल्दी से जर्मिनेट होकर बाहर निकल आए। और जब सीड इस तरह से जर्मिनेट होकर बाहर निकल आए तब आपने पॉलीथीन से कवर नहीं करना है, फुल डे की सनलाइट वाले स्थान पर सीडलिंग ट्रे को रखना है। ये है दोस्तों सेकंड अपडेट जो कि 17 दिन का है। इस अपडेट में आप देख सकते हैं हमारे Geranium Flower प्लांट के जो सैपलिंग्स हैं इनमें ट्रू लीव्स बनना शुरू हो गई हैं। ये है दोस्तों तीसरा अपडेट। अभी आप देख सकते हैं जेरेनियम की सैपलिंग्स जो हैं वह रेडी हैं ट्रांसप्लांटेशन के लिए, और यह जो अपडेट है यह 32 दिन का अपडेट है। दोस्तों जेरेनियम प्लांट को आप 8 से 10 इंच बड़े पोट में लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर मिट्टी के पोट में जेरेनियम प्लांट की सैपलिंग्स को लगाने वाला हूँ। जेरेनियम प्लांट की सैपलिंग को आपने बिल्कुल बॉटम पार्ट से पकड़ना है और ऊपर की तरफ खींचना है आराम से। तो इस तरह से आपका जो सैपलिंग प्लांट है वह निकल आएगा। तो आप देख सकते हैं सैपलिंग प्लांट पूरी तरह से तैयार है ट्रांसप्लांटेशन के लिए। तो दोस्तों इस तरह से आपने एक गड्ढा करना है और उसमें आपने सैपलिंग प्लांट को लगा देना है। प्लांट लगाने के बाद आपने पानी देना है। पानी देने के बाद पोट को यदि टेम्परेचर 10 से 20 के बीच में है तो फुल डे की सनलाइट वाले स्थान पर रखना है ट्रांसप्लांटेशन के बाद। यदि टेम्परेचर 20 से ऊपर का है तो आपने पार्शियल सन में रखना है पोट को। दोस्तों ट्रांसप्लांटेशन के 8 दिन के बाद आप देख सकते हैं हमारा जेरेनियम का प्लांट सही से चल रहा है और इसमें एक न्यू लीफ भी आ गई है।
और दोस्तों, जब भी टॉप सॉइल में इस तरह से कोई भी खरपतवार उगे तो उसको जो है आपने हल्की गुड़ाई करते हुए निकाल देना है और टॉप सॉइल के ड्राई होने पर आपने पानी देना है। पहले पानी बिल्कुल भी नहीं देना है, टॉप सॉइल के ड्राई होने पर ही पानी देना है। ट्रांसप्लांटेशन के 27 दिन के बाद अभी आप देख सकते हैं हमारे जेरेनियम के प्लांट में एक छोटा सा फ्लावर बंच निकल कर आ रहा है। दोस्तों, जैसे जैसे मौसम ठंडा होने लगता है वैसे वैसे प्लांट की ग्रोथ भी स्लो हो जाती है। इस बात का भी आप खास ख्याल रखें। कहने का मतलब, यदि दिन में धूप बहुत कम निकलती है या नहीं निकलती है तो ऐसे में प्लांट की ग्रोथ स्लो पड़ जाती है। दोस्तों, ये है लास्ट फाइनल अपडेट। इस अपडेट में आप देख सकते हैं हमारे जेरेनियम के प्लांट में फ्लावर्स ब्लूम होना शुरू हो गए हैं। तो आप दोस्तों इस तरह से जेरेनियम प्लांट का बीज लगा सकते हैं और जो है बीज से तैयार पौधों से फ्लावरिंग ले सकते हैं। यदि आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट करिएगा, मैं जितनी जल्दी होगा रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों, आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी भी दबा लीजिएगा, जिससे कि मेरे आने वाले सभी प्लांट से रिलेटेड वीडियो के नोटिफिकेशन आपको भी मिलते रहें और आप भी उन वीडियो को देखकर गार्डनिंग में कुछ नया नया सीख सकें। Thanks for watching, happy gardening.